भीड़ हमेशा उस रास्ते पर चलती है जो रास्ता आसान लगता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि भीड़ हमेशा सही रास्ते पर चलती है। अपने रास्ते खुद चुनिए, क्योंकि आपको आपसे बेहतर और कोई नहीं जानता। Welcome to Gyan Deep school. Dear student, today is a very important class for you. Today is a special class for class three to tenth. Topic map, uh, उसका रिवीजन है, जो कल वाला एक होमवर्क दिए थे उसका रिवीजन है। बहुत सारे स्टूडेंट ने वर्क किया और बहुत सारे स्टूडेंट बनाए, अपने अपने ग्रुप में भेजे। इसी तरह आप लोग मेहनत कर करते रहिए। स्पेशली जो सीनियर क्लास एट नाइन टेन है, वो लोग थोड़ा सा भी, वो लोग को क्या अच्छा लगता है नहीं लगता है, उस ढंग का कोई देखने के लिए नहीं मिलता है कि आजकल वो लोग क्या करते हैं नहीं करते हैं। ग्रुप तो है लेकिन ग्रुप में कुछ हलचल नहीं होता आप लोग का, स्पेशली क्लास एट से लेकर टेन तक के स्टूडेंट। जो भी हो, आप लोग घर में बैठकर ही मेहनत करते रहिए, क्योंकि लॉकडाउन जब ख़त्म हो जाएगी तो आपका, जब आप स्कूल आएंगे या स्कूल खुलेगी तो आपके बारे में पता चलेगा कि आप कितना घर में मेहनत करते थे, कितना पढ़ाई करते थे। चलिए ये सब बातों को ध्यान ना देते हुए आज का सेशन शुरू करते हैं। और जो भी पढ़ाया जाता है लिखाया जाता है उसको नोट डाउन करते रहें, मेहनत करते रहिए। आपको ज़रूर है कि कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा ऑनलाइन क्लास के माध्यम से। ठीक है, हम जानते हैं सब कुछ तो आपको ऑनलाइन में समझा नहीं दिया जा सकता है, फेस टू फेस में अलग ही रिएक्शन होता है समझाने का और यहाँ पर अलग ही होता है। तो फिर भी कोशिश आपका कीजिए, क्योंकि जब तक आपका माइंड ये चीज़ को एक्सेप्ट करते रहेगा कि हाँ हम सीख सकते हैं, I can do it, तो you so you can do it, तो आप कर सकते हैं। अगर नहीं कहिएगा कि यहाँ नहीं हमको समझ में नहीं आता, सही में समझ में नहीं आएगा। आपका अगर माइंड एक्सेप्ट करता है कि हाँ हम समझ सकते हैं, ऑनलाइन क्लास में भी सीख सकते हैं, तो ज़रूर आप सीख सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट का इसमें बहाना होता है। आप से अनुरोध है कि आप लोग बहाना ना करें, अपने गार्जियन का मतलब टाइम बर्बाद ना करें। अगर आप मोबाइल लेके देखते हैं वीडियो तो सिर्फ वीडियो ही देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये रिवीजन है, जो रिवीजन क्लास था बूट्स बूस्ट your knowledge, यानी जीके में जो आपको दिए थे विभिन्न कमीशन और उसके चेयरमैन था, उनका आपको पूछा गया था कि इसका आंसर क्या होगा। तो पहला, बहुत सारे स्टूडेंट ने इनका सही जवाब दिया है। बहुत सारे स्टूडेंट जवाब दिए, अच्छी बात है। जो नहीं जवाब दिए वो नोट डाउन कर लीजिए। पूछा जा रहा है कि नीति आयोग के प्रेजेंट में चेयरमैन कौन है। आप इसको क्वेश्चन बना के खुद लिख सकते थे, who is the present chairman of NITI Aayog. तो प्राइम मिनिस्टर ही होते हैं, जो प्रेजेंट में प्राइम मिनिस्टर होते हैं वही चेयरमैन होते हैं। तो नरेंद्र मोदी अभी हैं, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट है आपका सी सी ई, इसको इंग्लिश में कहते हैं कंटिन्यूअस एंड कम्प्रिहेंसिव इवोल्यूशन, इसका हिंदी होता है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। इसके प्रेजेंट में चेयरमैन जो है वो है अशोक कुमार गुप्ता। ठीक है, नेक्स्ट है आपका एनएमसी यानी nursing and midwifery council, note down कर लीजिए, नर्सिंग एंड मिडवाइफरी काउंसिल, इसके चेयर प्रेजेंट में चेयरमैन है सुरेंद्र चंद्र शर्मा, ये फर्स्ट नंबर के ही हैं। लास्ट मतलब इसको हाल ही फिलहाल में ये मतलब इसका चेयरमैन बनाया गया फर्स्ट, ये है सुरेश चंद्र शर्मा, नोट डाउन कर लें। जिसका सही है उसके लिए बहुत बढ़िया बात है, वेल डन, और जिनका गलत हो गया है वो उसको नोट डाउन कर लें। चलिए नेक्स्ट है कि इसका एन एन सी डब्ल्यू यानी एन सी डब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है national commissioner sorry national commission for women, national commission for women. ठीक है, राष्ट्रीय महिला आयोग के प्रेजेंट में चेयरमैन कौन है? तो रेखा शर्मा। रेखा शर्मा प्रेजेंट में एन सी डब्ल्यू यानी national commission for women, full form भी लिख लें, इसके चेयरमैन हैं। नेक्स्ट है N H R C national human rights commission के प्रेजेंट में चेयरमैन कौन है? एच एल दत्तू, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। ठीक है, टेन दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, इसके प्रेजेंट में चेयरमैन है एच एल दत्तू। चलिए अब बढ़ते हैं आज का सेशन जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप बहुत अच्छे से देखें। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, हेडिंग दिया है मानचित्रों से सीखें, यानी हम लोग जो आज इसमें लर्न करने वाले हैं, जो सीखने वाले हैं, वो लोकेशन के थ्रू या मानचित्र के द्वारा देखेंगे, मैप के थ्रू देखेंगे। जांचिए कि आप इन नक्शों में रेखांकित स्थानों को पहचानते हैं। अपने आप को इसमें अपना नॉलेज देखिए और देखिए कि आप ये लोग ये शहर को या ये कंट्री को कभी देखे थे, अगर देखे थे या सीखे थे तो बहुत बढ़िया बात है। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए यहाँ पर देखिए वर्ल्ड का मैप दिया हुआ है। चलिए पहला क्वेश्चन को देखते हैं वर्ल्ड मैप में। पहला क्वेश्चन है, उन दक्षिणी अमेरिकी देशों के नाम बताइए, यानी साउथ अमेरिका के एक कंट्री का नाम बताया पूछा जा रहा है जो राजनीतिक अशांति, यानी कहने का मतलब है कि वहाँ पर पॉलिटिकल ज़्यादा मतलब वहाँ प्रेशर या फिर उस ढंग का मतलब पॉलिटिकल रीजन वहाँ का बहुत ही ख़राब या फिर उस ढंग का यानी वहाँ पर पीस यानी शांति की कमी हो रही है, वहाँ का राजनीतिक यानी पॉलिटिकल का दबाव पड़ रहा है, तो वो कौन से दक्षिणी अमेरिकी कंट्री है? तो वो है आपका चिली। फर्स्ट लोकेशन देखिए, ये फर्स्ट का ए है, दो है, एक चिली और एक बोलीविया, ये दो कंट्री है और दोनों का दोनों कौन सा कॉन्टिनेंट में है? तो साउथ अमेरिका में। ये हो गया। यहाँ यहाँ पर जो है इस दोनों कंट्री में जो है पॉलिटिकल प्रेशर ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि कौन है, चिली और बोलीविया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट में है उस द्वीप समूह यानी आइलैंड ग्रुप का नाम पूछा जा रहा है। उस आइलैंड ग्रुप का नाम बताइए जो मॉरिशस और यूनाइटेड किंगडम के बीच विवाद का कारण है, यानी खबरों में है, यानी अभी खबर में न्यूज में है कि यूनाइटेड किंगडम और जो है मॉरिशस, ये दोनों के बीच एक ग्रुप आइलैंड है जिसके बीच कि वो दोनों मतलब अपना हिस्सा, मेरा हिस्सा है, मेरा हिस्सा, इस तरह का करके उसमें विवाद का कारण है। तो ये देखिए यहाँ पर है, इसका नाम है चागोस आइलैंड ग्रुप। चागोस जो है द्वीप समूह है। यहाँ पर देख सकते हैं लोकेशन, आप यहाँ पर अपना एटलस में अपने ढूंढने की कोशिश करें चागोस आइलैंड कहाँ पर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस देश का नाम बताएं जिसने इजराइल के किसानों को पट्टे पर यानी लीज पर दी गई भूमि को यानी लैंड को खेती करने की अनुमति देने पर समझौते को मानने से इनकार कर दिया। तो वो आपका कौन सा है, इजराइल के किसानों को पट्टे जो देना था वो भूमि, तो वो आपका तीसरा नंबर पे होगा जॉर्डन। यहाँ पे जॉर्डन में है, वो आप ध्यान दीजिएगा। उस देश का नाम बताइए, तो जॉर्डन है वो देश जिन्होंने कि इजराइल के किसानों को पट्टे पर दी गई यानी लीज पर दिया गया था भूमि खेती करने के लिए, ठीक है, उसके समझौते से मानने से इनकार कर दिया। बाद में उसको मा-, मानने से इनकार कर दिया कि हाँ हम दिए थे सही में, तो वो है आपका जॉर्डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कट गया है इसलिए इतना समझ में नहीं आएगा, लेकिन कुछ कुछ है जो हाल ही में पपुआ न्यू गिनी से आज़ादी के लिए मतदान किया गया, यानी पूछा जा रहा है कि वैसा कौन सा मतलब पपुआ न्यू गिनी में वैसा कौन सा जगह है या वैसा कौन सा शहर है या देश होगा जो कि पपुआ न्यू गिनी एक खुद एक आइलैंड है, ठीक है, जो आपका जो इसका हिस्सा है इधर न्यू गिनिया जो है इधर पपुआ वाला हिस्सा जो आपका पड़ता है एशिया में, और इधर न्यू गिना वाला हिस्सा जो है ये आपका ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। तो वो जगह है आपका बोगनविले, बोगनविले जगह है जो कि अभी अभी हाल ही फिलहाल में यहाँ पर अपनी आज़ादी के लिए मतलब मतदान किया है, अपनी आज़ादी के लिए वोटिंग किया है बोगनविले। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ये भी वर्ल्ड मैप से रिलेटेड है। उस क्षेत्र यानी उस एरिया को पहचान कीजिए जहां पृथ्वी का सबसे पुराना ज्ञात संघात गर्त यानी इम्पैक्ट क्रेटर स्थित है, यानी वर्ल्ड का मतलब जो आप जानते हैं दुनिया का यानी पृथ्वी का सबसे पुराना ओल्डेस्ट संघात गर्त यानी इम्पैक्ट क्रेटर स्थित है। तो देखिए वो आपका वन लोकेशन में होगा, पहला लोकेशन।
यहाँ है यर्रा बुब्बा गर्त। ये यर्रा बुब्बा क्रेटर है जो दुनिया का सबसे आ, बताया जा रहा है कि पृथ्वी में सबसे पुराना है। वो आपका लोकेशन जो दिख रहा है ये ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में है। दूसरा है उस द्वीप की पहचान करें जहां भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन वनीला की शुरुआत की, यानी वो ग्रुप आइलैंड मतलब वो कंट्री का पूछा जा रहा है, वो आइलैंड के बारे में पहचान करने के लिए बताया जा रहा है जहां पर भारतीय नौसेना यानी इंडियन नेवी ने ऑपरेशन वनीला की शुरुआत की थी, जिससे कि वहाँ पर मतलब भारी तबाही आ गया था। वो मेडागास्कर है, मेडागास्कर में सुनामी वगैरह तूफान वगैरह आ गया था, जिसको बचाने के लिए इंडिया से नौसेना का गठन किया गया और उस ऑपरेशन एक ऑपरेशन किया गया, मतलब उसको चलाया गया और वहाँ से इसको राहत रिलीफ कैंप भेजा गया यहाँ पर मेडागास्कर में। तो उस ऑपरेशन का नाम क्या था? वनीला। तीसरा क्वेश्चन है रूस के उस क्षेत्र तेल क्षेत्र और बंदरगाह की पहचान कीजिए, यानी तेल मतलब ऑयल एरिया की बात किया जा रहा है और बंदरगाह डॉकयार्ड की पहचान करने के लिए कहा जा रहा है जहां से भारत को तेल की आपूर्ति की जाएगी, यानी भारत को जहां से तेल, रूस का पूछा जा रहा है तो वो आपका है दो जगह है, एक वानकोर तेल और गैस क्षेत्र यानी Vankor oil and gas area, और दूसरा है नोरो नोवोरोसिस्क बंदरगाह, नोवोरो नोवोरोसिस्क बंदरगाह, ये डॉकयार्ड है और ये तेल एरिया है, दोनों जो रसिया में है, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, यमन के उस प्रांत, यानी यमन एक कंट्री है, ठीक है, यानी उस एरिया की पहचान करने के लिए, लोकेट करने के लिए दिया जो हाल ही में सऊदी अरब हमले में कई लोग मारे गए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लोकेशन में जो जगह का नाम है अल-जोफ प्रांत, ठीक है, तो ये है यहाँ पर यमन है, सऊदी अरबिया के जस्ट बगल में है अल-जोफ प्रांत। वहीं पर जो है अभी पूछा जा रहा था कि पहचान, मतलब उसको सिर्फ आपको आइडेंटिफाई करना है कि वो सऊदी अरबिया हमले में कई लोग जो मारे गए तो वो प्रांत यमन का कौन था, तो अल-जोफ प्रांत। आज का जो वीडियो है इसमें आंसर सही दिया हुआ है, आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, लिखा हुआ है, आप इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। फाइव नंबर में करा उस देश की पहचान करें जहां गुल फूड 2020 का उद्घाटन किया गया, ठीक है। आप गुल फूड को सर्च मार के गुल फूड 2020 यानी ये एक मार के सर्च आप यूट्यूब में इसके बारे में पूरा जानकारी ले सकते हैं। हम इसमें बताएंगे तो ये बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए गुल फूड के बारे में आप यूट्यूब पर देख लें, ठीक है। गुल फूड क्या है, तो वहाँ पर 2020 का उद्घाटन किया गया है। ये पाँचवा नंबर का लोकेशन में देखिए कि वो कहाँ पर किया गया, तो वो है आपका यूएई, यूनाइटेड अरब ऑफ अमीरात।
और सिक्स नंबर का है एशिया के बाहर सबसे ऊंची चोटी की पहचान कीजिए, यानी एशिया में सबसे बाहरी जो एशिया के अंदर जो है सबसे हाईएस्ट पीक वो है माउंट एवरेस्ट, और दूसरा, दूसरा जो है एशिया का सबसे बाहर की चोटी जो है वो है माउंट एकांकागुआ, जो ये आपका, अ, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में है, जिसकी हाइट भी हम लिख दिए हैं six thousand nine hundred sixty two metre. ये सबसे हाईएस्ट माउंटेन है, ये एंडीज, अ, एंडीज माउंटेन रेंज का सबसे हाईएस्ट माउंटेन पीक है माउंट एकांकागुआ। जिस तरह से एशिया में माउंट एवरेस्ट का सबसे हाईएस्ट पीक है माउंट एवरेस्ट, माउंट, अ, हिमालय का सबसे, अ, जो माउंट हिमालय रेंज है उसका सबसे बड़ा हाईएस्ट पीक है एशिया में माउंट एवरेस्ट, उसी तरह से माउंट एंडीज का सबसे जो हाईएस्ट पीक है माउंट एकांकागुआ, साउथ अमेरिका में पड़ता है। हाइट की बात करें six thousand nine hundred sixty two metre इसकी हाइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर भी आपको मैप दिया है, ये इंडिया का मैप है। कहा रहा, कहा जा रहा, मतलब फर्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि उस राष्ट्रीय उद्यान यानी नेशनल पार्क की पहचान करें, आइडेंटिफाई करें जहाँ बिजली की लाइनें ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यानी जीआईबी की गतिविधि को बाधित कर रही है। कि यहाँ पर बिजली, अ, जो है, बिजली लाइन जो है यहाँ पर ग्रेट इंडियन बस्ट, अ, बस्टर्ड जो कि उनको यहाँ पर उनके मतलब एरिया को ये नुकसान पहुँचा रही है, तो वो राष्ट्रीय उद्यान की पहचान करना है। तो फर्स्ट में जो है आपका उसको ढूंढिए। तो ये है मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान यानी डेजर्ट नेशनल, अ, पार्क जो है, अ, आपको यहाँ फर्स्ट में आपको दिखाई दे रहा है। फर्स्ट लोकेशन इंडिया मतलब राजस्थान में है और ये एरिया डेजर्ट एरिया है, इसलिए इसको हिंदी में राष्ट्रीय मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं, इंग्लिश में डेजर्ट नेशनल पार्क है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उस स्थान की पहचान करें, उस प्लेस को आइडेंटिफाई करना है जहाँ पर बिम्स्टेक आपदा यानी बिम्स्टेक में कितने कंट्री हैं आपको ये भी बताना है कि बिम्स्टेक में कौन कौन से कंट्री हैं। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें बहुत सारे कंट्री हैं, छः सात आठ जितना भी हो आप उसको कमेंट मतलब अपने एक लिस्ट बनाएं और उसको व्हाट्सएप पे डालें। चलिए इसी से क्वेश्चन है, और उस स्थान की पहचान करें जहां पर बिम्स्टेक आपदा प्रबंधन, ठीक है, वो अभ्यास 2020 आयोजित किया गया यानी बिम्स्टेक में। तो ये आप उस स्थान की पहचान करना है। टू नंबर में देखिए लोकेशन, तो ये है रामचंडी बीच, ठीक है, रामचंडी बीच जो है वो आपका है उड़ीसा में, और यहीं पर बिम्स्टेक का ये ऑर्गेनाइजेशन किया गया था। बिम्स्टेक में मेनली जो कंट्री है आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लोकेशन भी कर दिए हैं, नेपाल भी आता है, भूटान भी आता है, यानी ज़्यादातर अपना पड़ोसी देश नेबरहुड कंट्री आता है। उसके बाद बांग्लादेश आता है, भारत आता है, थाईलैंड, थाईलैंड भी है, म्यांमार भी है और श्रीलंका भी है। तो देख सकते हैं वो कितने कंट्री का ये एक ग्रुप है, सेवन कंट्री का ये ग्रुप है बिम्स्टेक, तो देख सकते हैं नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, भारत, म्यांमार, उसके बाद थाईलैंड, श्रीलंका, ठीक है, ये सब सेवन कंट्री मिलके एक बिम्स्टेक है, जिसमें कि ये सारा अपने मतलब जो है अपने कंट्री के जो नेबरहुड कंट्री हैं उसके उनमें कोई भी प्रॉब्लम होता है तो उस तरह का ये लोग एक दूसरे का हेल्प करते हैं। तो यहीं पर क्वेश्चन था कि यहाँ पर आपदा प्रबंधन 2020 का ऑर्गेनाइजेशन किया है। अगर कोई भी चीज़ तूफान वगैरह, सुनामी वगैरह आता है किसी भी देश में तो कोई ना मतलब दूसरे देश से रिलीफ कैंप उसके लिए भेजा जाएगा। तो ये यहीं पर ऑर्गेनाइजेशन हुआ था उड़ीसा में रामचंडी बीच में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उस स्थान की पहचान करें जहां भारत के तेरहवें प्रमुख बंदरगाह का निर्माण किया गया जाएगा, यानी थर्टींथ डॉकयार्ड का निर्माण किया जाएगा भारत में ही। तो वो कौन सा मतलब ये है, तो ये है आपका यहाँ महाराष्ट्र में वाढवण डॉकयार्ड, वधावन, वधावन, वधावन बंदरगाह, बंदरगाह को इंग्लिश में डॉकयार्ड कहते हैं। चलिए फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है, उस स्थान की पहचान करें जहां बहुउद्देशीय ऊझ नदी परियोजना का निर्माण किया गया। ऊझ नदी परियोजना यानी आपको ढूंढना है नदी के ऊपर में वो जो परियोजना बनाया जाता है बांध, तो वो कौन सा जगह है। चौथा का देखिए आपका लोकेशन में दिख जाएगा, चौथा का लोकेशन आपका है कठुआ, ये कठुआ में है और ये जम्मू एंड कश्मीर में पड़ता है जो यूनियन टेरिटरीज है। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, उस शिखर की पहचान करें जहां महिलाओं को ट्रेनिंग की अनुमति दी गई है, यानी उस शिखर यानी उस पीक माउंटेन रेंज का में मतलब पहचान करना जहां महिलाओं को ट्रेनिंग की अनुमति दिया गया है, तो वो है आपका केरल में अगस्त्य, अगस्त्य कुडम, अगस्त्य कुडम शिखर, ठीक है, याद रखना अगस्त्य कुडम शिखर जो है आपका महिलाओं को ट्रेनिंग के लिए मतलब अनुमति दिया है, अलाउ किया है। सिक्स नंबर में क्वेश्चन पूछा है, उस हवाई अड्डे की पहचान करें जहां भारतीय वायुसेना के विमान ने स्वदेशी बायोजेट ईंधन का उपयोग करके उड़ान भरेगी। यानी कहने का मतलब है उस एयरपोर्ट हवाई अड्डे की पहचान करना, आइडेंटिफाई करना जहां भारतीय वायुसेना यानी इंडियन एयरफोर्स ने एक विमान ने स्वदेशी मतलब अपने ही देश का है जो बायोजेट ईंधन का प्रयोग करके उड़ान भरी थी, तो वो आपका है, वो है आपका सिक्स नंबर पे कुशोक बकुला रामपोछे। यहाँ पर ढूंढने की कोशिश करें, यहाँ पर एक मिल जाएगा आपको, शायद मिल, मिलने का ज़्यादा चांस है या नहीं भी मिल सकता है। ये आपको फिजिकल मैप में ढूंढेंगे तब ये सब मिलेगा आपको। तो कुशोक बकुला रामपोछे जो है ये आपका हवाई अड्डा है जो भारतीय नौसेना के वायुसेना के द्वारा इसको स्वदेशी है और ये बायोजेट ईंधन का उपयोग करके उड़ान भरेगी। चलिए नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका वर्ल्ड के मानचित्र में ही है, उस खाई की पहचान, खाड़ी की पहचान कीजिए, यानी उस बे की पहचान कीजिए जहाँ दुनिया का जल जलदस्युता पायरेसी केंद्र के रूप में उभर उभरी है। पायरेसी आप लोग समझते हैं, कोई भी चीज़ का कॉपी करना पायरेसी कहलाता है। तो यहाँ जल दस्युता केंद्र के रूप में उभरी है, तो वो पहला आपका गिनी की खाड़ी, ठीक है। देखिए हम शॉर्ट में ही लेके चल रहे हैं क्योंकि ज़्यादा डिटेल से लेके चलेंगे तो बहुत वीडियो बड़ा हो जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन है मनीला के पास, मनीला आपको पता है फिलीपींस की कैपिटल है, स्थित ज्वालामुखी पहचान कीजिए जिसका हाल ही में विस्फोट हुआ था। यानी अभी हाल ही में फिलहाल में मनीला में ज्वालामुखी विस्फोट हुआ था, वो पूछा जा रहा है कि वो कौन सा जगह है, तो आपका है वो देखिए सेकंड में ताल ज्वालामुखी, यहाँ पर विस्फोट हुआ था, भारी भयंकर मतलब तूफान वगैरह, बहुत सुनामी आया था वहाँ, ठीक है। तीसरा है उस द्वीप की पहचान कीजिए, आइलैंड की पहचान कीजिए जो बांग्लादेश रोहिंग्यों को बसा रहा है। तो तीसरा नंबर का देखिए कौन सा है वो, भाषण चार द्वीप, ठीक है, भाषण चार द्वीप जो है। और फोर्थ नंबर का है उस देश की पहचान कीजिए जिसने अपने राष्ट्रीय एलपीजी संवर्धन नीति लागू करने के लिए भारत से सहायता मांगी थी, ठीक है। फोर्थ नंबर का देखिए वो है घाना, घाना का कैपिटल अक्रा, ठीक है। ये एक अफ्रीकन कंट्री है, देख सकते हैं आप मैप में। फिर है इराक के उन स्थानों की पहचान कीजिए जो अक्सर समाचार पत्रों में दिखाई देता है। तो पाँच नंबर का देखिए यहाँ पर तीन चार है, ठीक है। ए में अरबील है, बी में आपका बसरा है, सी में आपका एन अल असद है और डी में आपका मौसूल है। ये सब हाल ही में मतलब न्यूज़ में रहता है हमेशा, ठीक है। इराक के उन स्थानों की पहचान कीजिए जो न्यूज़ में दिखाई देता है, ठीक है। और है पाँच लास्ट चीन से जुड़े इन विवादित द्वीपों की पहचान कीजिए। तो ये चीन का विवादित द्वीप है नतुना द्वीप, ठीक है, और दूसरा है सोनकाकू द्वीप, ये हमेशा ध्यान में रखेंगे। चलिए टुडेज वर्क फॉर you में आपको जो क्वेश्चन दिया जा रहा है यहाँ पर देखें, क्वेश्चन मानचित्र में लोकेशन देख रहे हैं, यहाँ पर दिख रहा होगा कहाँ पर क्या लोकेशन है, ठीक है। उसके बाद चलिए आते हैं क्वेश्चन पर, चार लोकेशन है। चलिए आप क्वेश्चन चार दिया है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको बनाकर करने, करने की कोशिश कीजिए। अगर नहीं होगा तो दूसरा दिन हम आपको मैप के थ्रू ही बताने की कोशिश करेंगे। चलिए यहाँ पर वर्ल्ड का दिया है, आपका लोकेशन भी दिया है यहाँ पर सब कुछ, इसको करने की कोशिश करें, ठीक है। शायद ये क्वेश्चन, क्वेश्चन जो है ना आपको पहले ही बता दिए हैं, ठीक है। ये आपको ऊपर में ही ये वीडियो में आपको बता दिए हैं और उसी का एक वर्ल्ड का मैप का वही क्वेश्चन है, ठीक है। और इंडिया का जो था ये आ, ये बताए नहीं है, ये आपको ऐसे ही करने दिए हैं। आप इसको स्क्रीनशॉट खींच के इसको अच्छे से वीडियो बनाएं, मतलब इसको अच्छे से क्वेश्चन को बनाएं, उसके बाद अपने ग्रुप में फर्स्ट और सेकंड का क्वेश्चन आंसर बना के भेजें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।